Hello and welcome back. अभी कुछ ही टाइम पहले मैंने लेजर से चश्मा हटाने की लाइव सर्जरी आपको दिखाई थी और उस वीडियो पे काफी सारे लोगों के कमेंट आए कि डॉक्टर साहब हमें ICL की सर्जरी दिखाइए लाइव। ICL जैसे मैंने आपको पहले भी बताया है, एक बहुत ही पतला सा माइक्रो थिन लेंस होता है जिसको आंख के अंदर डाला जाता है चश्मे का नंबर ठीक करने के लिए, स्पेशली उन लोगों में जिनका चश्मा लेजर से नहीं हटाया जा सकता। जैसे मान लीजिए चश्मे का नंबर बहुत हाई हो, माइनस आठ से ऊपर हो, या पुतली जो है वो पतली हो, या आंखों में ड्राई आइज की प्रॉब्लम हो, आंखों में Keratoconus की प्रॉब्लम हो, ऐसी सिचुएशन में लेजर से हम चश्मा नहीं हटा सकते और हमें ICL का प्रयोग करना पड़ता है। तो आज आपको ICL की पूरी लाइव सर्जरी दिखाऊंगा। अच्छा, साथ ही साथ एक चीज और आपको बताना चाहता हूं, ऐसे कुछ केसेस मेरे सामने आए जहां पे पेशेंट्स ने किसी और हॉस्पिटल में ऑपरेशन कराया था और उनको बोला गया था कि उनकी आंख में स्टार का ICL डालेंगे। स्टार का ICL जैसे मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है कि दुनिया में एक ही ICL है जो यूएस एफडीए से सेफ्टी के लिए अप्रूव्ड है और हमेशा स्टार का ही ICL डलवाना चाहिए क्योंकि ICL surgery छोटे बच्चों में होती है, करीब 20 से 30 साल की उम्र के बच्चों में होती है और उनको इन्हीं आंखों के साथ अगले 50 साल तक जीना होता है। तो स्टार ICL को आइडेंटिफाई करने के लिए मैं आज आपको एक इसका डब्बा भी दिखाना चाहता हूं। देखिए, स्टार ICL के डब्बे में आपके नंबर की और आपकी सारी इंफॉर्मेशन होती है। तो आप ये ध्यान रखिए कि जब भी आप ICL को ऑपरेशन कराएं, डब्बा अपने साथ लेके जाएं हमेशा, क्योंकि डब्बा एक तरह से कंफर्मेशन है कि आपका स्टार वाला ICL ही हुआ है। और डब्बे को कैसे पहचाने, आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ऊपर लिखा हुआ है स्टार सर्जिकल, यहाँ पे लिखा हुआ है Evo plus vision ICL। Evo plus मतलब इसका ऑप्टिक साइज थोड़ा सा बड़ा है, जैसे मैंने आपको वीडियोस में बताया है। और यहाँ पे लिखा हुआ है टॉरिक। टॉरिक का मतलब है कि ये जो ICL है ये स्फेरिकल के साथ आपका सिलेंडर नंबर भी ठीक करेगा। तो आपको सारा वीडियो मैं अभी दिखाता हूं कैसे होती है ये सर्जरी, तो चलिए शुरू करते हैं। अच्छा, एक और चीज मैं आपको बताना चाहता हूं कि कुछ लोगों के लिए सर्जरी के वीडियोस थोड़े से स्केरी हो सकते हैं, तो आपको अपनी डिस्क्रिशन का, आपको अपने विवेक का इस्तेमाल करना है इन वीडियोस को देखते हुए। ऐसा ना हो कि इन वीडियोस को देख के आप घबरा जाएं। ये सर्जरीज बहुत ही सिंपल होती हैं, इनमें कोई दर्द नहीं होता, कोई इंजेक्शन नहीं लगता, कोई टांका नहीं है, कोई पट्टी नहीं है, कोई hospitalization नहीं है।
दोनों आंखें एक ही दिन ऑपरेट होती हैं, आओ कराओ और चले जाओ, अगले दिन से सब कुछ साफ दिखना शुरू हो जाता है। उसके दो दिन के बाद अपना रूटीन एक्टिविटीज आप शुरू भी कर सकते हैं। अच्छा, एक और मेरे पास कुछ ऐसे कमेंट्स आए थे जहां पे लोगों ने ये पूछा था कि डॉक्टर साहब हमें जो आप वीडियोस बनाते हैं उसमें बस ये दिखता है कि आप आंख में कुछ ऑपरेशन कर रहे हैं, आंख के अंदर क्या हो रहा है वो हमें नहीं दिखता। तो आज की जो मैं आपको लाइव वीडियो दिखाने वाला हूं वो मैं माइक्रोस्कोप से कैमरे से दिखाऊंगा कि माइक्रोस्कोप में कैमरे में जो माइक्रोस्कोप से जो मुझे व्यू मिलता है उसमें एक कैमरा भी लगा होता है, तो आप एग्जैक्टली देख सकते हो कि आंख के अंदर किस टाइप की सर्जरी और क्या हो रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं, सब कुछ आपको दिखाता हूं।
तो ये जो आप देख रहे हैं ये है पेशेंट का नंबर जो हमें ठीक करना है, लेकिन जिस नंबर का ICL आंख में डाला जाएगा वो इस नंबर को ट्रांसपोज करके एक स्पेशल तरीके से निकाला जाएगा। तो ICL का नंबर पेशेंट का ये निकलता है और आप देख सकते हो कि पेशेंट की आंख में स्फेरिकल नंबर भी है और सिलेंडर नंबर भी है, इसलिए हम पेशेंट की आंख में एक टॉरिक ICL डाल रहे हैं जो स्फेरिकल और सिलेंडर नंबर दोनों को ठीक करेगा। अब आपको ये समझना है कि जब हम आंख का सिलेंडर नंबर ठीक करते हैं तो सिलेंडर नंबर आंख के एक एक्सिस में होता है, तो उस एक्सिस में ICL का डलना बहुत जरूरी है। तो ये आप सब देख सकते हो, ये हमारा डिजिटल सिस्टम होता है जो हमें गाइड करता है, जिससे ICL हमेशा परफेक्ट अपने एक्सिस पे जाए जब भी हम उसे इम्प्लांट करें। तो अब शुरू करते हैं सर्जरी।
बच्चे मैं थोड़ा सा बोल लूं, घबराओगे तो नहीं? ठीक हो?
तो ये आप देख सकते हो हमने आंख में कुछ निशान भी लगाए हुए हैं जो हमें गाइड करते हैं। तो हम मैनुअली और डिजिटली दोनों की गाइडेंस के हेल्प से ICL को डालते हैं, जिससे हमारी अलाइनमेंट जो है वो और परफेक्ट हो जाती है। तो अभी मैं आंख के ऊपर एक डिजिटल ओवरले ले रहा हूँ और आंख पे एक और निशान लगा रहा हूँ। तो इससे हमें एक डिजिटल सपोर्ट मिलती है, साथ ही साथ मैनुअल सपोर्ट मिलती है, जिससे हम ICL को अपने परफेक्ट एक्सिस में डाल सकते हैं। अब ये जो आप देख रहे हैं ये बॉटल है जिसमें ICL आता है और ये आपका ICL है। ICL का साइज तो बहुत बड़ा है, लेकिन हम जब इसको आंख में डालते हैं तो एक बहुत ही छोटे से कट से डालते हैं। तो उसके लिए हमें ICL को फोल्ड करके बिल्कुल रोल कर लेते हैं, जिससे ICL एक छोटे से चीरे से आंख के अंदर चले जाता है और आंख के अंदर जाके खुल जाता है। तो आप देख रहे हैं कि ये मैं ICL को फोल्ड कर दिया और मैं इसको पूरा रोल करके आगे इंजेक्टर की टिप तक ले आऊंगा।
तो ये मैंने ICL को पकड़ा और आगे तक इंजेक्टर तक ले आया और ये इंजेक्टर की छोटी सी टिप से हम ICL को आंख में डाल देंगे। तो इंजेक्टर को लॉक किया और अब हम रेडी हैं। बस अब ICL को आंख के अंदर डालना है। तो हमने एक साइड से आंख को थोड़ा सा सपोर्ट करा और ICL का इंजेक्टर लिया और उससे ICL को आंख के अंदर इंजेक्ट कर दिया। तो आप देख सकते हैं ICL तो बड़ा है, लेकिन एक छोटे से चीरे से आंख के अंदर ICL बहुत ही आराम से चले जाता है। तो ये मैंने पुश किया और ICL को आंख के अंदर इंजेक्ट कर दिया और आंख के अंदर जाके ICL खुल गया। अब बस ICL को अपनी जगह पे सेट करना है। तो दो इंस्ट्रूमेंट्स लेके हम ICL को अपनी जगह पे प्रॉपरली सेट कर देते हैं। तो ये एक साइड से ICL बिल्कुल काली पुतली के पीछे टक इन हो गया है। अब मैं जाके दूसरी साइड से इसको टक इन कर दूंगा और ICL अपनी जगह पर फिक्स हो गया। अब बस एक बारी रीचेक कर लेंगे कि जिस एक्सिस में ICL डलना है उसी एक्सिस में है। तो आप देख सकते हो ये ICL में दो लाइंस भी हैं। इन दो लाइंस को एक्सिस के साथ कॉरस्पॉन्ड करना बहुत ज़रूरी है। तो आप देख सकते हो ऊपर वाला थोड़ा सा मिसअलाइंड है, तो मैंने इसको प्रॉपरली अलाइन कर दिया और अब ICL जो है अपनी जगह पे परफेक्टली सेट हो गया। बस अब आंख को थोड़ा सा साइड से पानी डाल के हम इसको सील कर देते हैं। तो आप देख सकते हो इस ऑपरेशन में कोई इंजेक्शन नहीं है, कोई टांका नहीं है, कोई पट्टी नहीं है, कोई hospitalization नहीं है, कोई दर्द नहीं है, कुछ नहीं है। बहुत ही सिंपल सी सर्जरी है और अगले दिन से पेशेंट को दिखना शुरू हो जाता है और उसके अगले दिन से पेशेंट अपने काम पे भी जा सकता है।
ठीक हो? ठीक है बच्ची, बहुत बढ़िया हो गया आपका। सामने देखते रहो, जोर नहीं डालना आंख पे। ठीक है, अभी दो मिनट में दूसरी आंख का शुरू करते हैं। बंद कर लो आंख। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपके काफ़ी सारे डाउट्स क्लियर होंगे। बाकी आपके मन में और कोई भी डाउट हो तो आप मेरे से कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा उनका जवाब जल्द से जल्द दूं। तब तक के लिए thank you very much for watching this video and I will be back soon.